इस्त्रों की सबसे उंची उना सूरज को समझने चला आदित्य एलफ़न पंद्र लाख किलो मीटर के लंबे सफर पर आदित्य एलफ़न एक बार फेर इस्रों वैज्यानिकों ने कमाल कर दिखाया है सही तारीख और तैव वक्त पर वैज्यानिकों ने श्री हरी कूटा स्पेस सेंटर से मिशन सूर्य यानि मिशन आदेते L1 को लॉंच कर दिया है इस पलका सभी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और जैसे घड़ी में 11 बज कर 50 मिनट का वक्त हुआ इसरो स्पेस सेंटर से इस मिशन को लॉंच कर दिया गया और जैसे ही आदेते L1 ने धरती से सूरज की तरब खोडान भरने शुरू की इसरो सेंटर में मौझूद वैक्यानिकों की खुशी का ठेकाना नहीं रहा पूरा इसरो सेंटर कालियों की गड़गडाहट से घूँजुठा और फिर पूरी तसल्य और हर छोटी-मोटी दिक्कतों को दूर करने के बाद भी इस मिशन को फाइनल किया था और इसकी लाँचिंग के साथ ये एक बर फिर से पूरी दुनिया की निगाहें अब भारत और इस्रो पर्ठी की हुई आदित्या एलवन सूरज की तरफ जाने वाला एस्रो का पहला मिशन है लहाजा इसकी लॉंचिंग के साथ ही बधाईयों का सिलसिला भी शुरू हो गया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोती ने एस्रो वैज्यानिकों को मिशन की सफलता के लिए बधाई दी और जिसका इंतजार था वह पल आ चुका है इसकी पुष्टी कर दी गई है आदित्या एलवन सबसे पहले को मैं अभी अभी मिशन आदित्या लॉंच हो चुका है इसलिए सभी को रगय को बढ़ाई देना चाहता है इसरो की सबसे उची उड़ान को देखने के लिए इसरो स्पेस सेंटर में वैज्यानिकों के साथ केंद्ली अमंत्री जीतेंद्र सिंग भी मौजोग थे तो सैक्रों की तादात में वहां जमा लोग भी इस एतिहासिक बल के साक्षी बल इन लोगों में कई स्कूली बच्चे भी शामिल थे जो इस मिशन को लेकर बेहत उचाहत देखे कि तो सुन आभ थे नाएं प्रोग देखे प्र इन लॉब इस ए्ट्र रॉब ऑग्यों में भी जाओ लोज़ ज़ु इस आफे इस एंडेटीड जार शान शांचे आम पर इंद्ध कैंक्यों मौन के वहां जाएं नरेंडर मोजी जी पोगां तो हैंग इस एपन लाँचिंग से पहले इस्रो स्पेस सेंटर से हर गतिविधी पर बारीक नजर रखी जा रही थी वैज्यानिक हर पल डेटा कैलकुलेशन में जुटे थे और जैसे ही सही बगता है आदित्य एलवन को सूरज की तरफ रवाना कर दिया गया ये इस्रो की सबसे उची उड़ान है आदित्य एलवन को अपने लक्ष तक पहुँचने में चार महीने का वक्त लगेगा जिसके बाद इसमें लगे पेलोड्स एलवन पॉइंट से सूरज का अध्यान करेंगे और फिर धीरे धीरे सूरज के उन रहस्यों से भी परदा उठना शुरू हो जाएगा जो अब तक हमारे लिए अबूच पहली बनी हुई है इस्रो वग्यानिकों की मेहनत का ही नतीजा है कि आज भारत स्पेस का सुपर पावर बन चुका है पचास दिन के अंदर दो मिशन को लॉंच कर इस्रो के वग्यानिकों ने इस साबित कर दिया है कि उनकी काविलियत किसी से खम नहीं है वो बड़े से बड़े मिशन को अपनी मेहनत से पूरा करने का माद्दा रखते हैं